सर्वप्रथम आववान करें हम पराध्परें पराध्पराजन्नी की संम्मिलित्ति विचेतनात्ता वाउतरी थोकर वर्तमान में पराध्पर के प्रतिविधी सर्व प्राधु भूतुए महायोगी महर्शुष्य विन्द्वारा विराचित सावित्री महाकाववे के बुक वन चैन्टो फोर दसी क्रेट नौलेग वावन में प्रष्ठ की दस्वी पंक्ति पर बतीश्में इंस्टॉल्मेंट में हमारी चेतना को अपनी चेतना के साथ रखकर उर्द्वारों कराएं काकी रखे गए भाव को विचारना को मंत्रों को सुत्रों को प्रकटोने कर हम ठीक देख सके जान सके सीख सके समझ सके तादन रूप साधना के दुरूपत पर अपना कदम आगे बढ़ा सके इसी मुनो भाव से हम प्रहतन करते हैं कहते हैं वहायोगी but few can look beyond the present state or overleaf this matted haze of sands all that transpires on earth and all beyond all parts of an illimitable plan the one keeps in his heart and knows alone पूरू के कुछ भाव को साथ रखकर सरल भाव के ओर हम आगे बढ़ते हैं भौतिक वादी जगत के आध्यात्मिक इंद्री सुखों में लिप्त मानाव जीवन यापन में पूर्ण तरह डुबी हमारी बाहय क्रिया कलाब समलग नरस लेती चेतना में जीवन ही आपन की आवश्यक मांगों से लेकर एश व आराम लिप्त इच्छाएं आकांच्छाओं से स्वयम को निकाल पाना लगभग असंभवसा ही मालूम पड़ता है केवल बर्तवान जीवन को स्रेश्टता से बाहय इंद्री इगत आनंदों के मध्य कैसे जिया जाए बस इसी के लिए पूर्णत हमारी व्रत्ती बाहय क्रिया कलापों में अर्तियंद व्यस्त रहती है भूत काल के श्रम्शील विकास वन्मुक क्रिया कलाप से विक्सित वर्तवान जीवन में इस पर विचारना चिंतन एवं वर्तवान इस तरसे भावी भविश्य की ओर बढ़ चलने की विचारना से प्रेरित जीवन यापन करने वालिये यानि अपनी वर्तवान स्थती से आगे कुछ भी देख पाने वाले सच मुझ कितने थोड़े से ही होते हैं अधिकांश तो प्राप्त कारणों को मिले इंद्री वोद की उल्जी पुल्जी जाडियों की किले बंदी वाली गहन बागड से बहिर मुखी इंद्री इगत क्रिया कलापों से मुक्ति पाने का घोर शम्रत प्रयास करके अंतर मुखी बनकर स्वंत पुरुष संपर यों संसर्ग प्राप्त कर पार पाजाना ऐसे कितने थोड़े से मानों हैं जो इस इंद्री बाढ़ को लांग सकते हैं श्रीमत भगवत गीता में भगवान स्रीकृष्ण संबोधित करते हैं लाखो करोडों में कोई-कोई मेरी यवर बढ़ता है और इन कोई-कोई बढ़ने वालों में से कोई बिरला ही मुझे को प्राप्त होता है सश्टी के बूल में एक इमूल भूत और मौलिक तर्त्त्व है वह है चेतना जो अचलायमान प्रात्पर से उदित संकल पहे तू उन्हीं का एक भाग सचलायमान होकर सब्त सोपानों से अवतरितों ते हुए अनन्त के अनन्त विवाजित अंशों से सजन आरम हे तू अचित आवरण ओड कर नाना रूपों में विव्यक्तों कर सतत्विकासों मुख प्रक्रिया से विकसीतों होते हुए जर्वनस्पति प्राणी मनुष्यता तक लगबग अर्द चेतन अभिव्यक्तिकरन संसिद्ध अवस्था तक पहुंच सकिये वह चेतना यह संपूर्ण घटित होने वाली क्रिया तो परमात्मा की एक असीम युजना का घटित होने वाला एक छोटा सा भाग है जिसके अंतरगत जो कुछ प्रत्वी के उपर और इसके उस पार समुचे स्रजित विश्वरमांड में कहीं भी कुछ भी ओने वाली क्रिया घटिना यह तो उन परमदिवी प्रभु की असीम युजना का ही एक अंच एक भाग होता है इस समुची घटितोने वाली क्षणिक या युगो युगो तक की घटितोने वाली प्रक्रिया का संपून लेखा जोखा स्रजन एवम अभिव्यक्ति करण की युजना का मूल प्रारू ब्लूप्रिंट जिसको वह एकम स्वयम के अंतर में रखता और वही समस्त सत्यों तत्यों को अकिला जानता भी है यहां धर्तियों जगत में सब कुछ के संचालित होकर प्रकट होते जाना उन्हीं एकम के दिव्य सत्यानिश का विकास ओन्मुक अभित्ति करण का एक ही बस यह नियम है अन्य कुछ भी नहीं आज हम इस सारगर्वित विशे को यहीं विराम देते हैं आवान पर अउतरित हुई परात परेवों परात पराजन्दी की सम्मिलित दिवी चेतना इन पर आरूड होकर हमने सावित्त्री महां कावे के दिवी सूत्रों मंत्रों को प्रकट उने पर देखा सीखा समझा जाना प्रकट वी अवतरित दिवी चेतना से हम निविनन करें प्रकट वी इस ज्ञान विज्ञान को हमारी सत्ता के इस तरों में उचिति स्थान प्रदान कराएं ताकि जब साथना के दुरूपत पर हमें इस ज्ञान की विज्ञान की आवशक्ता हो तब यह ज्ञान विज्ञान जागरत होकर साथना के दुरूपत पर हमारा नेत्रत्त कराएं सी मनुभाव से हम कुछ पलों के लिए ध्यान की गराई में प्रवेश कर जाएं सचेतन सावधान सावचेत बने रहें भागवत क्रिया मारी सत्ता के इस तर पर संपन्द होने जा रहें झाल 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